लेटेस्ट अपडेट्स और ताजा तरीन खबरों के लिए TV1 India live को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत भूलिए। महाराष्ट्र के नगर विकास मंत्री एकनाथ शिंदे ने नवी मुंबई मनपा चुनाव के लिए पैनल पद्धति की घोषणा कर दी है, यानी आगामी महानगर पालिका चुनाव में पैनल प्रणाली अपनाई जाएगी। पॉलिटिकल एक्सपर्ट मानते हैं कि यह महाविकास आघाड़ी की एक रणनीतिक चाल है। इससे जहां सत्तारूढ़ दल शिवसेना, एनसीपी और कांग्रेस को फायदा होगा, वहीं बीजेपी के लिए मुश्किल खड़ी होगी। हालांकि बीजेपी का कहना है कि इससे चुनाव में पैसे वालों का जोर बढ़ेगा, जबकि सामान्य उम्मीदवारों के लिए कई प्रभागों में चुनाव को मैनेज कर पाना आसान नहीं होगा। देखिए रिपोर्ट। पैनल पद्धति से होगा नवी मुंबई महानगर पालिका चुनाव। राज्य के नगर विकास मंत्री एकनाथ शिंदे ने घोषणा कर दी है कि मुंबई को छोड़कर नवी मुंबई और दूसरी महानगर पालिकाओं के चुनाव तीन सदस्यीय पैनल पद्धति से कराए जाएंगे। एक्सपर्ट मानते हैं कि इससे जहां महाविकास आघाड़ी दलों को लाभ होगा, वहीं बीजेपी जैसे विरोधियों के लिए नई चुनौती खड़ी हो सकती है। बीजेपी का मानना है कि पंढरपुर चुनाव में हार के बाद सत्तारूढ़ दल भयभीत हैं, आपसी मतभेद हैं, इसलिए साथ लड़ने और जीतने के लिए ही पैनल पद्धति का सहारा ले रहे हैं। इसके लिए उन्होंने तमाम चुनाव को या तो रद्द कर दिया या आगे बढ़ा दिया, जो इसका संकेत देता है।
पंढरपुर में जो करारी हार महाविकास आघाड़ी की हो गई, उसके बाद इलेक्शन जो भी ड्यू थे, ओवर ड्यू थे, वो पोस्टपोन करते गए। क्यों? तो तीनों पार्टियों को एक समझ में आ गया कि हम तीनों पार्टी इकट्ठे लड़े तो भी हमको विजय मिलना जो होता है या चुनावी विजय जो होता है वो मिलेगा नहीं मिलेगा, उनको कंफ्यूजन है। वो कंफ्यूजन के वजह से अब उसमें से रास्ता क्या निकाले, ये पहली बात हो गई। दूसरा, तीनों इकट्ठे हैं, कोई कहता है हम लोग अपने बलबूते पे लड़ेंगे, कोई कहता है हम लोग साथ में लड़ेंगे, ये दूसरा उनका कंफ्यूजन है। तो ऐसे चुनाव में उन्होंने सोचा हुआ है कि पैनल अगर करेंगे और अगर साथ में लड़ेंगे तो तीनों पार्टी एक एक सीट ले सकती है। मुंबई महानगर पालिका छोड़ के जो महानगर पालिका है वहां पे तीन का पैनल करके कल मीडिया में आया हुआ है।
तीन वार्डों में करना होगा चुनावी प्रचार, मांगना होगा वोट।
असल में अभी चुनाव कैसे होंगे इसका जीआर निकलना बाकी है, लेकिन उससे पहले उस पैनल पद्धति का फार्मूला समझ लीजिए जिसे सत्तारूढ़ महाविकास आघाड़ी ने शिवसेना, कांग्रेस और एनसीपी तीनों दलों के प्रत्याशियों को मौका देने और बीजेपी एवं गणेश नाइक को पछाड़ने के लिए तैयार किया है। असल में एकल पद्धति में कोई भी कैंडिडेट एक वार्ड में अकेले चुनाव लड़ सकता है, जबकि पैनल पद्धति में तीन सदस्यों को एक साथ चुनाव लड़ना अनिवार्य होता है। वोट के लिए भी उन्हें तीन वार्डों के मतदाताओं के पास जाकर प्रचार करना होगा। यह तीन सदस्यीय पैनल पद्धति उन निर्दलीय उम्मीदवारों के लिए बड़ी मुसीबत होगी जो टिकट नहीं मिलने से नाराज होकर अपनी पार्टी के खिलाफ ही अकेले चुनाव लड़ना चाहेंगे। यह उनके लिए भी मुश्किल भरा होगा जो अपने चुनावी प्रचार और प्रबंधन में ज्यादा पैसा खर्च कर पाने में असमर्थ होंगे। एक बवाल और होगा, जिस परिवार के तीन लोग चुनाव में साथ खड़े होंगे उन्हें एक पैनल में शामिल होना होगा। ऐसे में यह चुनाव सिर्फ एक परिवार को चुनने जैसा होगा। जाहिर है यह प्रजातंत्र की बजाय परिवारवाद का प्रतीक लगेगा।
अब पैनल में जब चुनाव लड़ना होता है तो पहले एक वोटर अपने वार्ड का एक प्रतिनिधि के लिए वोट, एक वोट करता था। अब तीन वार्ड के हर एक वोटर तीन उम्मीदवारों को वोट दे देंगे, यानी एक उम्मीदवार, एक जो कैन, कैन, अपना वोटर है वो तीन लोगों को वोट करेगा। अब तीन का एक पैनल महाविकास आघाड़ी का होगा, तीन का एक पैनल भारतीय जनता पार्टी का होगा। अब यहाँ पे सफर कौन हो जाता है, तो जिनको टिकट नहीं मिला है या जो अकेला खड़ा रहना चाहते हैं उनके साथ पैनल नहीं होगा, तो वो अपक्ष लोग जो है वो किस तरीके से पैनल बनाते हैं वो आने वाले वक्त में हमको समझ में आ जाएगा। अकेला तो चुनाव लड़ नहीं सकते, तो पैनल तीन जन का लेके ही खड़ा रहना पड़ेगा। तो ये कुछ दिक्कतें आने वाली है। तो जब ये फॉर्मेट एग्जैक्टली लागू होगा तब जाके मालूम पड़ेगा।
बीजेपी का दावा, पैनल के बाद भी Navi Mumbai में होगी जीत। राजनीतिक एक्सपर्ट मानते हैं कि पालक मंत्री एकनाथ शिंदे और सत्तारूढ़ शिवसेना हर हाल में नवी मुंबई मनपा में अपना भगवा लहराना चाहते हैं, लेकिन यहां लोक नेता और पूर्व मंत्री गणेश नाइक के नेतृत्व में जिस तरह सेवा, सुविधा और विकास में नवी मुंबई नंबर वन बनी है, उससे जनता का रुझान गणेश नाइक और बीजेपी की तरफ है। ऐसे में नवी मुंबई को जीतना महाविकास आघाड़ी के लिए आसान नहीं होगा। बीजेपी के जिला महामंत्री विजय घाटे दावा करते हैं कि बीजेपी नेताओं का ग्राउंड वर्क, संगठन एकजुटता और नवी मुंबई को विकास के जरिए दी गई नई पहचान जैसे कई ऐसे फैक्टर्स हैं जो पैनल पद्धति होने के बावजूद मनपा चुनाव जिताने में मददगार बनेंगे।
जहां तक भारतीय जनता पार्टी का सवाल है, भारतीय जनता पार्टी Navi Mumbai में अकेले चुनाव लड़ने जा रही है। ना किसी के साथ युति है, ना किसी के साथ कोई गठजोड़ है, कुछ नहीं है। तो इसके लिए हमारे लिए ये चुनाव क्लियर है और हमने काम करते समय Navi Mumbai के नागरिकों के लिए वार्ड नज़र में न रखते हुए भारतीय जनता पार्टी और हमारा Navi Mumbai का रहीवासी ये दृष्टिकोण से ही काम किया है। ना उसके अंदर कोई राजनीति लेके आए, ना कोई उसके अंदर आघाड़ी लेके आए, ना कोई हमारे मतभेद हुए, ना कुछ हुआ। तो इसलिए टोटल इसमें अगर आप परिप्रेक्ष्य में देखेंगे तो भारतीय जनता पार्टी ने पिछले पाँच साल में किया हुआ काम, लोगों के लिए दिया हुआ सर्विस, ये सारा देख के भारतीय जनता पार्टी को आने वाला पैनल हो या इंडिविजुअल हो, कोई दिक्कत नहीं होगी।
Bureau report, TV1 India.